हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि अंडर √2 को number line पे किस तरीके से आप रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले आपको पाइथागोरस थ्योरम आनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर हमने एक राइट एंगल triangle लिया है जिसकी जो बेस है वो हमने वन सेंटीमीटर ले लिया है और perpendicular जो है वो भी वन सेंटीमीटर लिया है। ठीक है, तो बेस और perpendicular अगर हमारा वन सेंटीमीटर है तो hypotenuse क्या आएगा वो देखते हैं। अगर पाइथागोरस थ्योरम में अप्लाई करता हूँ तो hypotenuse का स्क्वायर इक्वल होता है बेस का स्क्वायर प्लस perpendicular का स्क्वायर। ठीक है, बेस हमारा वन है तो वन का स्क्वायर, perpendicular भी वन है तो वन का स्क्वायर इक्वल टू हो गया हमारा टू। तो hypotenuse कितनी हो जाएगी, अंडर √2 हो जाएगी। ठीक है, तो ये जो हमारे पास राइट एंगल triangle था, ठीक है, इसको हम number line पे ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ 0 से वन तक का वन डिस्टेंस हो गया और इस वन से यहाँ पर वन सेंटीमीटर की हाइट ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारा ये भी वन सेंटीमीटर है। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी कितना है, वन सेंटीमीटर है। अब अगर मैं इस लाइन को यहाँ पर, ये जो बी पॉइंट है और ये हमारा ए पॉइंट हो गया है, ठीक है, ओ से ए तक का वन सेंटीमीटर है और ए से बी तक का वन सेंटीमीटर है, तो इसको अगर मैं इससे ज्वाइन कर दूँ, ठीक है, तो ये हमारा एक राइट एंगल triangle ही बन जाएगा। तो ये जो ओ से बी तक का डिस्टेंस है, ओ से बी तक का डिस्टेंस है, ठीक है, ये हमारा अंडर √2 के इक्वल होगा। ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके देखी है। ठीक है, तो ये कितना होगा, अंडर √2 हो गया। लेकिन ये तो हमारे पास ओ और बी हो गई, हमें तो number line पर रिप्रेजेंट करना है। तो हम क्या करेंगे, कंपास को एक पॉइंट को हम ओ पे रखेंगे और दूसरे पॉइंट को, पेंसिल वाले पॉइंट को बी पर रखेंगे और यहाँ से एक arc ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पर एक arc ड्रॉ करेंगे जहाँ पर ये लाइन को टच करेगा, ये हमारा इस पर टच कर रहा है, ये पॉइंट ले लिया मैंने डी। ठीक है, तो ओ से लेके ओ से लेके इस डी पॉइंट तक ये जो डिस्टेंस होगा ये हमारा कितना होगा, अंडर √2 का डिस्टेंस होगा ये। ठीक है, ओ से लेके डी तक, डी तक का जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, अंडर √2 होगा। जैसे कि यहाँ ओ से यहाँ तक का ये पूरा डिस्टेंस जो है वो अंडर √2 हो जाएगा, जो कि हमने यहाँ पर number line पे रिप्रेजेंट करा है। ठीक है।